नमः शिवाय। Sobhagya Deep के YouTube चैनल पर आपका स्वागत है। ज्योतिष के अनेक महत्वपूर्ण विषयों पर मैं आपको जरूरी जानकारी लगातार उपलब्ध करवा रहा हूं। अब मैं आपको यह बताऊंगा कि आपके नाम के पहले अक्षर का आपके जीवन पर क्या और कितना प्रभाव पड़ता है। नाम का महत्व सबसे ज्यादा होता है क्योंकि नाम से ही व्यक्ति की पहचान होती है। भारतीय ज्योतिष पद्धति में नाम का इतना अधिक महत्व है कि नाम के पहले अक्षर से व्यक्ति की राशि और उसके नक्षत्र व चरण का पता लगता है। व्यक्ति की नाम राशि व नक्षत्र अनेक महत्वपूर्ण कार्यों में काम आते हैं। पूजा पाठ व गुण मिलान आदि में भी नक्षत्र व उसके चरण का महत्व होता है। राशिफल जो आप अखबारों व पत्रिकाओं आदि में पढ़ते हैं या टीवी पर सुनते हैं, वह आपके नाम के आधार पर ही होता है। नाम के पहले अक्षर का महत्व केवल भारत में ही नहीं बल्कि विश्व के सभी देशों में है। आज अधिकांश देशों के लोग अपना नाम अंग्रेजी में लिखते हैं। अंग्रेजी वर्णमाला में कुल 26 अक्षर हैं। आपके नाम का पहला अक्षर आपके जीवन को किस प्रकार प्रभावित करता है, आपके अंदर किन गुणों व दोषों आदि की वृद्धि करता है तथा आपकी शिक्षा व कैरियर आदि पर क्या प्रभाव डालता है, अब मैं इसके संबंध में चर्चा करूंगा। यदि आपके नाम का पहला अक्षर के है तो इस विवरण को ध्यानपूर्वक सुनें। के अंग्रेजी वर्णमाला का 11वां अक्षर है और इसका मूल्य 2 है। यानी जब हम किसी नाम का मूलांक निकालते हैं तो के के लिए 2 अंकों की गणना करते हैं। आपके नाम के पहले अक्षर का प्रभाव आप पर यह है कि आप काफी सृजनात्मक शक्ति वाले शांत व्यक्ति हैं। आप में आभास शक्ति काफी है और आप भविष्य में होने वाली घटनाओं को पहले से ही जान लेते हैं। आपके जीवन में आकस्मिक घटनाएं काफी होती हैं। आपके जीवन में उतार चढ़ाव भी काफी आते हैं। कभी-कभी आप जीवन की ऊंचाइयों को छू रहे होते हैं तो कभी-कभी आप बहुत निचले स्तर का जीवन जीने को मजबूर होते हैं।
धन कमाने की कला में आप सिद्ध हस्त होते हैं और इसके लिए आपके समक्ष अनेक बार अवसर आते हैं। अपने संपर्कों के माध्यम से आप काफ़ी धन का अर्जन करते हैं। जब जब भी आप लालच में आकर अत्यधिक धन अर्जन करने की लालसा करते हैं तो ठगने वाले व्यक्ति आपके समक्ष आ जाते हैं। उनके बारे में जानकारी हो जाने के बावजूद भी आप उन पर आसानी से विश्वास कर लेते हैं। धन को खर्च करने में भी आप उदार होते हैं। जीवन के प्रारंभिक दौर में आपको काफ़ी संघर्ष करना पड़ता है। इसका फल आपको काफ़ी देर से मिलता है। आपकी प्रारंभिक शिक्षा में भी व्यवधान आने की संभावना बनी रहती है। कभी पारिवारिक परिस्थितियों के कारण और कभी आर्थिक समस्याओं के कारण शिक्षा बाधित होने की संभावना रहती है। उच्च शिक्षा में प्राय आपको अधिक कष्ट नहीं उठाने पड़ते। दूर स्थान की यात्रा या विदेश यात्रा भी आपकी शिक्षा में सहयोगी होती है। निजी व्यवसाय की तुलना में आप नौकरी को अधिक प्रमुखता देते हैं। यदि आप अपने लिए व्यवसाय का क्षेत्र चुनते हैं तो अकेले ही आगे बढ़ना आपके लिए लाभदायक होता है। साझेदारी का व्यवसाय आपके लिए उपयुक्त नहीं होता। आप सभी परिस्थितियाँ अपने अनुकूल बनाना चाहते हैं। आप काफ़ी भावुक होते हैं। अपने प्रेम संबंधों में आप कुछ संकोची होते हैं और खुलकर बात नहीं कर पाते। इसी कारण प्रायः आपको कई बार धोखा मिलता है, व निराशा का सामना भी करना पड़ता है। दाम्पत्य जीवन में आपको अनेक कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। समझौतावादी प्रक्रिया अपनाना आपके लिए लाभदायक होता है। यदि आप अपने व्यवसाय के क्षेत्र, प्रेम संबंधों व दाम्पत्य जीवन में खुलकर स्पष्ट बात करना आरंभ कर देते हैं तो आपको हानि नहीं मिलती। ऐसा करने से आपको सभी ओर से सहयोग मिलने की संभावना बढ़ जाती है। अगर यह जानकारी आपको अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें। आप चाहें तो यह जानकारी अपने मित्रों के साथ शेयर भी अवश्य करें। किसी और जानकारी की आवश्यकता हो तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। आप हमसे ज्योतिष संबंधी सलाह भी ले सकते हैं। हमारा पता है Sobhagya Deep चौहत्तर ring road market, Sarojini Nagar, New Delhi. Phone number है nine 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 zero five eight double four double four, nine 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 zero five nine double four double four. धन्यवाद।